तो कहानी की शुरुआत होती है जेनिफर हिल्स नाम की एक लड़की को दिखाते हुए, जो कि पेशे से एक राइटर होती है और वो अपनी एक किताब लिखने के लिए बहुत ही शांत जगह की तलाश कर रही थी, जिसके बाद वो कहीं पर जाकर एक घर को रेंट पर लेती है, जो कि जंगल के बीचों बीच होता है। लेकिन तभी वो बीच में रास्ता भटक जाती है, जिसके बाद वो अपने एड्रेस के बारे में पूछने के लिए एक पेट्रोल पंप पे रुकती है, जहाँ पर पहले से ही तीन लड़के काम कर रहे होते हैं, जिनमें से एक लड़के का नाम जॉनी होता है और यहाँ पर जॉनी उसके पास आकर उसे रास्ता बताने लगता है। अब जेनिफर को रास्ता पता चलने के बाद वो अपने लिए हुए रूम पर निकल पड़ती है, लेकिन इसके पता पूछने के बाद अब इन पेट्रोल पंप पर मौजूद तीनों लड़कों को भी इसके घर का पता चल चुका था। अब इधर हम देखते हैं कि जेनिफर अपने अपार्टमेंट पे पहुंचकर अपने सारे सामानों को सही कर रही होती है, जिसके तुरंत बाद ही वो वहां पर बैठकर एक किताब लिखने लगती है। लेकिन हम देखते हैं कि गलती से जेनिफर के हाथों से वाइन की बोतल गलती से उसके ऊपर उलट जाती है, जिसकी वजह से उसके ऊपर काफी ज्यादा वाइन गिर जाती है और इसके बाद वो अपने ड्रेस को साफ करने के लिए जाती है। लेकिन वो अपने कपड़ों को साफ कर रही होती है, तभी इसी दौरान उसे पता चल जाता है कि कोई छुप कर उसकी वीडियो बना रहा है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वो मॉर्निंग वॉक पर निकलती है और अब घर आने के बाद वो देखती है कि उसका सिंक खराब हो चुका है, जिसके बाद वो फोन करके एक प्लम्बर को बुलाती है, जिसके बाद अब हमें जंगल के बीचों बीच उन्हीं तीनों लड़कों को दिखाया जाता है और इन्हीं में से एक ने वैनी का वीडियो भी बनाया था, जिसे देखने के बाद यहाँ पर ये तीनों गंदे गंदे कमेंट्स कर रहे होते हैं और इसके साथ साथ इनका एक दोस्त प्लम्बर भी होता है और ये लोग कहते हैं कि क्यों ना हम लोग जाकर जेनिफर को काफी ज्यादा परेशान करें, क्योंकि वहाँ वो घर में अकेली रहती है। अब हम रात के टाइम देखते हैं कि जब जेनिफर अपनी किताब को लिख रही होती है, इसी दौरान ये तीनों लड़के आकर उसके दरवाजे पर एक मरी हुई चिड़िया को टांग देते हैं। अब जब जेनी को कुछ आहट मिलती है तो वो दरवाजे तक जाती है, लेकिन जैसे ही वो दरवाजा खोलती है वैसे ही वो तीनों लड़के जेनी के घर में घुस जाते हैं और जेनिफर अंदर जाकर अब इन चारों लड़कों को देखकर बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है और यहाँ पर वो डरते हुए बोलती है कि तुम चारों मेरे घर पे आखिर क्या करने के लिए आए हो। तभी उनमें से एक लड़का जिसका नाम जोनी होता है वो जेनिफर से आकर पूछता है कि आखिर तुम यहाँ पर क्या करने के लिए आई हो। तब उसे जेनिफर बताते हैं कि मैं एक राइटर हूँ और मैं यहाँ पर एक बुक लिखने के लिए आई हूँ। लेकिन तब तक जॉनी उसके साथ बदतमीजी करना शुरू कर देता है, जिसके बाद वो एक लकड़ी से भी जेनी के दांतों पर मार देता है, जिसकी वजह से जेनी को काफी चोट आ जाती है। अब इसके बाद वो उसके बाकी साथियों को वहां से निकल जाने के लिए कहता है, लेकिन वो तीनों उसकी कोई बात नहीं सुनते हैं। और दूसरी तरफ जेनी उन चारों को चकमा देकर जंगल की तरफ भागने लगती है और अब जेनिफर जब जंगल में भाग रही होती है तभी उसे एक पुलिस वाला मिल जाता है, जिससे वो अपने लिए मदद मांगती है। अब इसके बाद उस ऑफिसर को वो सब कुछ बताती है, जिसके बाद अब हम देखते हैं कि जेनी उस ऑफिसर के साथ अपने घर की तरफ जाने लगती है और जब वो पुलिस वाला जेनिफर को घर लेकर आता है तब उसे पता चलता है कि ये भी उन चारों में से एक है और ये ऑफिसर उन लोगों से मिला हुआ है, जिसके बाद ये ऑफिसर भी आकर उसके घर के गेट को बंद कर देता है, जिसके बाद वो उन चारों लड़कों को फिर से बुला लेता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जेनिफर अब बहुत बुरी तरीके से फंस चुकी थी। अब इसके बाद हम देखते हैं कि ऑफिसर और वो चारों लड़के मिलकर जेनिफर को काफी ज्यादा टॉर्चर करते हैं और उनमें से एक एक करके सब उसका रेप करने लगते हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर जेनिफर बहुत ज्यादा परेशान हो जाती है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि जेनिफर दोबारा से कैसे भी करके वहां से भाग जाती है, लेकिन इस बार वो उसे पकड़ लेते हैं क्योंकि वो बहुत तेजी से नहीं भाग पा रही थी। और यहाँ पर वो लड़के जंगल में भी जेनिफर के साथ फिर से वही कर्म करते हैं, जिसके बाद अब यहाँ पर भी जेनी उन चारों को चकमा देकर कैसे भी भाग निकलती है और वहां से भागते हुए वो एक ब्रिज पर पहुंच जाती है।
जिसके बाद वो वहाँ पर खुद को बचाने के लिए उसी नदी में कूद जाती है। और ऐसा करते हुए देखकर इन लोगों को लगता है कि शायद जेनिफर मर गई, जिसके बाद ये चारों थोड़ा घबरा भी जाते हैं, जिसके बाद वो चारों लोग जाकर जेनिफर की लाश को ढूँढने लगते हैं। लेकिन अब इनके काफ़ी ढूँढने के बाद जेनिफर की लाश इनको कहीं नहीं मिलती। अब यहाँ पर ऑफिसर वो टेप मांगने लगता है जिसमें जेनी की वीडियो थी, लेकिन उसके साथ ही उसके टेप को तोड़ देते हैं ताकि उनके खिलाफ कोई भी सबूत ना मिल सके। जिसके बाद अब ये सारे लोग अपने अपने घर चले जाते हैं। अब तभी हमें दिखाया जाता है कि एक रात उस प्लम्बर को जैनी की आत्मा दिखाई देती है, जिसकी वजह से वो बहुत डर जाता है। और इसके बाद इधर स्टिली बताता है कि टेप को किसी ने चुरा लिया है और उस दिन मैंने जो टेप तोड़ा था वो नकली था। जिसके बाद वहीं दूसरी तरफ़ ऑफिसर के घर पर वो टेप मिलती है, जिसके बाद वो गुस्से में आकर यहाँ इन तीनों लोगों को बहुत बुरा भला बोलता है। तब यहाँ पर जॉन बताता है कि शायद ये सब कुछ प्लम्बर कर रहा हो, जिसके बाद अब ये तीनों लोग उसे ढूँढने लगते हैं। तभी इधर हम देखते हैं कि जेनी प्लम्बर के गले में एक रस्सी बांधकर उसे बेहोश कर देती है। असल में यहाँ पर हमें पता चलता है कि जेनी ही ये सब कुछ कर रही होती है और वो अभी तक मरी भी नहीं थी। और यहाँ पर एक एक करके वो सबसे अपना बदला लेने वाली थी। और उधर उसके तीनों साथी उसे अलग अलग होकर ढूँढने लगते हैं। तभी हम देखते हैं कि स्टिली का पैर ढूंढते हुए एक जाल में फंस जाता है और वहाँ पर वो जैनी को अपने सामने ज़िंदा देखकर घबरा जाता है, जिसके बाद जैनी अब उसे एक पेड़ से बाँध देती है और तब तक जैनी मैथ्यू के पीछे से जाकर उसे एक रोड से मारकर बेहोश कर देती है और उसे वहाँ से ले जाकर एक बाथ टैब में बाँध देती है, जिसके बाद वो उस बाथ टैब को तेजाब से भर देती है, जिसके बाद वो मैथ्यू को उसमें डुबा देती है और यहाँ पर मैथ्यू की बहुत ही बेरहमी से मौत हो जाती है। अब इधर वो इसके बाद स्टिली की बॉडी को मछली के कांटों के साथ उसकी आँखों में घुसाकर उसे पेड़ से लटका देती है, जिसकी वजह से उसे बहुत दर्द हो रहा था। और यहाँ पर जेनी भी उसी की तरह से उसकी वीडियो को रिकॉर्ड कर रही होती है, जिसके बाद अब जेनी एक मछली को काट कर उसके चेहरे पर लगा देती है, जिसकी वजह से चील कौवे दूर से उसे देखकर उसे काटने के लिए उसके पास आए। और आखिरकार अब ऐसा ही होता है, वहाँ पर चील कौवे आकर स्टिली की आँखों को नोच कर खा जाते हैं। अब आखिरकार हम देखते हैं कि जेनी पेट्रोल पंप पर भी पहुँच जाती है, जहाँ पर जॉनी पहले से मौजूद होता है और अब जेनिफर उसे बेहोश करके उसी घर में लाकर बाँध देती है, जिसके बाद अब यहाँ पर जेनिफर जॉनी के दांतों को निकाल लेती है और वहाँ पर उसके प्राइवेट पार्ट को भी काट देती है, जिसकी वजह से जॉनी की वहीं पर बहुत बुरी तरीके से मौत हो जाती है। और इधर अब सिर्फ़ वो ऑफिसर बचा होता है जिसे पता चल जाता है कि जेनिफर अभी भी ज़िंदा है। अब इसके बाद जेनिफर उस ऑफिसर को फ़ोन करके कहती है कि तुम्हारी बेटी मेरे पास है, जिसके बाद वो ऑफिसर जेनी के झांसे में आ जाता है। अब इसके बाद जेनी ऑफिसर को उसी घर में लेकर जाती है और वहाँ पर वो ऑफिसर को भी बाँध देती है और वहीं पर वो प्लम्बर भी होता है। जिसके बाद अब जेनी एक ट्रैप बनाती है, जिसमें वो एक बंदूक को एक रस्सी से बाँध देती है और वो रस्सी ले जाकर सीधा दरवाजे में बाँध देती है ताकि वो प्लम्बर अगर दरवाज़ा खोले तो वो रस्सी सीधा बंदूक की तरफ़ खिंचाव करे, जिसकी वजह से गन फायर हो जाए। और आखिरकार ऐसा ही होता है, जैसे ही वो प्लम्बर उठता है वो रस्सी खिंच जाती है, जिसकी वजह से बंदूक से गोली चल जाती है और उस ऑफिसर को जाकर लग जाती है और वो गोली अब वहाँ से रिटर्न होकर प्लम्बर को भी लग जाती है और इस तरीके से यहाँ पर इन दोनों की भी मौत हो जाती है। और अब लास्ट में हम जेनिफर को देखते हैं जो कि अंदर से थोड़ा बहुत सुकून महसूस कर रही होती है और खुश भी थी, क्योंकि उसने अपना revenge ले लिया था। और इसी को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पर एंड हो जाता है।